Hey guys, welcome back to the channel. मैं हूं आपका दोस्त और होस्ट प्रिंस, और आज की इस वीडियो में हम लोग CSS के लेक्चर नंबर 21 को देखने वाले हैं, जहां पे हम लोग विंडोज़ के बारे में पढ़ेंगे। बेसिकली फोर्थ चैप्टर जो हमारा है वो दो पार्ट में डिवाइडेड है। पहला था कुकीज़ एंड दूसरा है हमारा विंडो, जहाँ पे 110% कुछ क्वेश्चंस आते हैं, जैसे कि विंडो को किस तरीके से हम क्रिएट करते हैं, ओपन करते हैं, क्लोज करते हैं, मल्टीपल विंडोज़ कैसे ओपन करते हैं, विंडो की कंटेंट को हम कैसे चेंज करते हैं, ठीक है। इन सब पे क्वेश्चंस बहुत सारे बनते हैं। तो अगर आपने पहले की वीडियोस नहीं देखे हैं, सबसे पहले वो जाके देखो ताकि आपकी बेसिक कॉन्सेप्ट जो है वो अच्छे से क्लियर हो जाए, ठीक है। जैसे हमने लास्ट वीडियो बनाया था विजुअल स्टूडियो पे, सेम उसी तरीके से अभी हम लोग विंडो के सारे प्रोग्राम्स को देख रहे होंगे। तो अगर आपको साथ में प्रैक्टिस करना है या प्रोग्राम को कॉपी पे लिखना है एग्जाम के लिए, तो आप देख के प्रोग्राम को लिख सकते हैं। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको छोटी सी चीज़ बता दूं, अगर आप सिक्स सेमेस्टर में भी अच्छा स्कोर करना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि आपकी पूरी सिक्स सेमेस्टर में ऑल सब्जेक्ट्स में कोई प्रॉब्लम ना आए आपको, तो आप हमारी क्लासेस ज्वाइन कर सकते हैं। MSBTE next icon course है, जहां पे हम लोग live lecture, notes, assignment, question bank, theory book सब कुछ प्रोवाइड करते हैं। तो उसके लिए आपको सिंपली हमारा हमारा गूगल फॉर्म फिल करना है, हमारी टीम आपसे कॉन्टैक्ट कर लेगी, ठीक है। तो हम लोग सिंपल एक प्रोग्राम देखते हैं विंडोज से रिलेटेड, किस तरीके से हम विंडो को इंप्लीमेंट करते हैं जावा स्क्रिप्ट का यूज करके। यहाँ पे मैंने सिंपल सा एक प्रोग्राम लिखा हुआ है। मैं सबसे पहले क्या करता हूँ, एक बॉडी में एक फॉर्म क्रिएट कर लेता हूँ। फॉर्म हमने बना लिया, ओके। मैं यहाँ पे कुछ बटन्स बनाता हूँ। सबसे पहले मैं बनाता हूँ एक विंडो को ओपन करने के लिए बटन। बेसिकली विंडो क्या होता है, विंडो एक पॉपअप स्क्रीन की तरह भी काम करता है, एक न्यू स्क्रीन की तरह भी काम करता है। बेसिकली एक सिंगल स्क्रीन जहां पे आपके एलिमेंट्स प्लेस्ड होते हैं। जैसे सपोज करो ये जो आपको दिख रही है, इसको भी हम विंडो बोलते हैं। ये भी एक तरह का विंडो होता है, ठीक है, जिसमें आपकी यूट्यूब चैनल दिख रही है आपको मेरी, ठीक है। तो उसके लिए हमने एक बटन बनाया है एंड इस बटन में हम लोग क्या करते हैं, वैल्यू देते हैं ओपन विंडो का, ठीक है। बहुत सिंपल सा प्रोग्राम है, अगर ढंग से समझोगे तो समझ में आएगी चीजें आपको, ठीक है। और ऑन क्लिक में एक फंक्शन को कॉल करते हैं, ओपन विंडो, ओके। हमने एक सिंपल सा फंक्शन को कॉल कर लिया। स्क्रिप्ट में चलते हैं, एक फंक्शन को बनाते हैं, फंक्शन ओपन ओपन विंडो, इसको डिफाइन करते हैं। बहुत ही सिंपल सा कोड है, एक लाइन का कोड है केवल। हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, सबसे पहले एक वेरिएबल को डिक्लेयर करेंगे var win को, ठीक है। var win window dot open, और आपका जो विंडो है वो हो जाएगा ओपन, ठीक है। और कुछ भी नहीं करना। अब विंडो डॉट ओपन में ना हमारे पास विंडो में कुछ पैरामीटर्स होते हैं, जैसे कि आप उसकी पोजीशनिंग को सेट कर सकते हैं, आप उसके नेम सेट कर सकते हैं, यूआरएल सेट कर सकते हैं, उसकी स्टाइल को सेट कर सकते हैं। बहुत सारी डिफरेंट चीजें आप एक विंडो के अंदर कर सकते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं पहला पैरामीटर पास कुछ भी नहीं करूंगा, दूसरा वाला भी कुछ नहीं करूंगा, और तीसरे वाले में मैं विड्थ, हाइट ये सब दे सकता हूँ। सपोज करो मैंने विड्थ दिया इनका 400, और हाइट दिया मैंने 400 पिक्सल्स। ओके, तो ये जो विंडो है वो 400 बाई 400 पिक्सल की बनेगी। आप साइज कुछ भी दे सकते हैं अपने अकॉर्डिंग, ठीक है, आपको जो मन आप वो यहाँ पे साइज दे सकते हैं। ओके, अब मैं इस प्रोग्राम को सिंपली रन कराऊंगा तो देखो क्या होगा। मैं इस प्रोग्राम को रन कराता हूँ, रन पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पे एक बटन है, ओपन विंडो मैंने किया तो देखो आपको एक बटन, बटन यहाँ पे क्रिएट होके दिख रही है, ठीक है। मैं इसको क्लोज कर दूंगा तो यहाँ पे आपको बटन दिख रही है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे मैं इसको अगर यहाँ पे क्लिक करूँ तो ये विंडो आपको नहीं दिख रही है, विंडो हट गई बट विंडो क्लोज नहीं हुई। यहाँ पे देखो आप, विंडो यहाँ पे हमारी खुली हुई है, विंडो हमारी क्लोज नहीं। तो विंडो क्लोज करने के लिए हम कौन सा कोड लिखते हैं वो भी हम लोग देखते हैं। देखो यार, विंडो ओपन करना क्लोज करना बहुत आसान होता है और इस पे 110% क्वेश्चन भी आते हैं कि write a program to create a window, to open a window, to change the contents of a window, ठीक है। तो क्लोज करने के लिए मैं एक दूसरा फंक्शन बनाता हूँ ताकि आपको ज्यादा क्लैरिटी मिले। क्लोज विंडो मैंने इसका नाम रखा और मैंने यहाँ पे लिखा विन डॉट क्लोज, सिंपल, ठीक है, और कुछ भी नहीं। विन हमारा क्या है, विन हमारे विंडो का वेरिएबल। अब देखो इस प्रोग्राम में एक गलती है, अब आपको मैं 2 से 10 सेकंड का टाइम देता हूँ, आप गलती को समझ पकड़ो, तब तक मैं यहाँ पे एक बटन क्रिएट कर लेता हूँ, ठीक है। अगर आपको गलती समझ में आ जाए उतने टाइम में तो सही है, कमेंट करके जरूर बताना कि आपको 10 सेकंड के अंदर गलती अपनी समझ में आ चुकी थी, ठीक है। अभी हमारे प्रोग्राम में गलती है कुछ, जब तक मैं बटन को बनाऊं तब तक आप गलती मुझे बता दो क्या है, ठीक है। क्लोज विंडो को मैंने यहाँ पे कॉल कर लिया, ठीक है। यस, किसी को समझ में आई गलती तो आप प्लीज कमेंट करके मुझे जरूर बताना, अगर नहीं समझ में आया तो हम लोग यहाँ पे देखते हैं अभी क्या गलती हुई हमसे, ठीक है। अभी हम लोग इस प्रोग्राम को एक बार रिफ्रेश करेंगे और क्लोज विंडो, ठीक है, ओपन हमने किया और मैं इसको साइड कर देता हूँ। मैं क्लोज पे क्लिक करता हूँ, देखो अभी विंडो हमारी क्लोज नहीं हुई है, यहाँ पे आपको दिख रहा है ये वाला सेक्शन जो आपका विंडो ओपन है। अगर मैं क्लोज पे क्लिक करूंगा, अगर अभी मैंने क्लोज पे क्लिक किया, देखो मैंने 2-3 बार क्लिक किया क्लोज बटन पे, बट कुछ हुआ क्या? नहीं हुआ। अभी भी आपकी विंडो ओपन है, क्यों नहीं हुआ? तो अब हम लोग समझते हैं कि क्या गलती करी हमने। मैंने आपको इसलिए इस प्रोग्राम को ऐसे पहले गलती होके बताया ताकि आपको अपनी गलतियां समझ में आए, क्योंकि बहुत टाइम पे ऐसी मिस्टेक्स होती है बच्चों के साथ, इसलिए मैंने आपको पहले गलत बताया, उसके बाद अब सही बताऊंगा। यहाँ पे जो हमने वेरिएबल डिक्लेयर किया विन वेरिएबल, वो लोकल वेरिएबल है, मतलब एक फंक्शन के अंदर हमने डिक्लेयर किया। देखो यहाँ पे लोकल वैर मतलब लोकल वेरिएबल है, तो लोकल वेरिएबल जो होता है वो ओपन विंडो फंक्शन के अंदर ही उसका स्कोप होगा, उसको हम क्लोज विंडो फंक्शन के अंदर यूज ही नहीं कर सकते बिकॉज उसका स्कोप जो है वो फंक्शन तक लिमिटेड है। तो अब हम क्या करेंगे, हम एक ग्लोबल वेरिएबल डिक्लेयर करेंगे। उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, इस वैर को हटा देते हैं यहाँ से, ठीक है, और सारे फंक्शन के बाहर हम इस वेरिएबल को डिक्लेयर कर देते हैं वैर विन के नाम से। अब क्या हुआ, ये जो वेरिएबल है ये डिक्लेयर हो गया एज अ ग्लोबल वेरिएबल। मतलब क्या हुआ, इस वेरिएबल को हम लोग किसी भी फंक्शन में कहीं पे भी यूज कर सकते हैं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। अब मैं इसको प्रोग्राम को आपको एक बार रन करके बता देता हूँ। वापस से मैंने रन करा, देखो अभी मैंने ओपन किया विंडो को, ओके, मैं पहले इस पुराने वाले विंडो को जो है वो क्लोज कर देता हूँ, ठीक है। मैंने विंडो को ओपन करा, ठीक है, ये देखो विंडो ओपन है हमारा। अभी देखो यहाँ पे नीचे देखो आप टैब स्पेस पे ये विंडो हमारा ओपन है। अब मैं क्लोज बटन पे क्लिक करूँगा तो वो विंडो जो है वो क्लोज हो जाएगी। मैंने क्लोज बटन पे क्लिक किया, देखो विंडो क्लोज हो गई, जो बगल वाली विंडो थी वो हमारी क्लोज हो चुकी है क्योंकि मैंने क्लोज बटन पे क्लिक किया। तो इस तरीके से आप बहुत ही सिंपल लाइंस ऑफ कोड में विंडो को ओपन और क्लोज कर सकते हैं। कई बार क्वेश्चन ऐसे भी आते हैं कि हम विंडो के कंटेंट को कैसे चेंज करें, तो मैं उसके लिए भी बना देता हूँ एक फंक्शन कंटेंट विंडो के नाम का, ठीक है। अब विंडो को के कंटेंट को चेंज करने के लिए सिंपली हमें क्या करना पड़ेगा, विन मतलब जो वेरिएबल आपका विंडो का उसको चूज करना पड़ेगा, win dot document dot write, ठीक है। आप अलग-अलग तरीके से विंडो के कंटेंट को चेंज करते हैं, ठीक है। आपका बहुत सारा अलग-अलग तरीका भी हो सकता है विंडो के कंटेंट को चेंज करने का, ये कंप्लीटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। कई बार हम लोग एच टी एम एल के कोड को भी यूज करते हैं, कई बार हम लोग डायरेक्टली जावास्क्रिप्ट में के लैंग्वेज में भी लिखते हैं। तो यहाँ पे मैं win dot document dot write लिखूं, सपोज करो हेलो वर्ल्ड, तो आपकी जो विंडो में न्यू विंडो जो खुलेगी उसमें हेलो वर्ल्ड आपके लिखा रहेगा। तो मैं एक काम करता हूँ, एक फंक्शन बना, एक बटन बना देता हूँ content change window, content change window, ठीक है। और मैं इसमें एक फंक्शन को कॉल भी कर देता हूँ। कौन सा फंक्शन को कॉल करूँगा मैं, कंटेंट विंडो, ठीक है। अभी हमने एक और गलती की है यहाँ पे, पर उसके पहले मैं आपको प्रोग्राम रन करके दिखाता हूँ, फिर मैं आपको गलती बताऊँगा। अभी मैं कंटेंट चेंज पे क्लिक करा, कुछ भी नहीं हो रहा, कुछ भी नहीं हो रहा। क्यों नहीं हो रहा कुछ भी? क्योंकि हमने कंटेंट चेंज के फंक्शन में विंडो को ओपन नहीं करा है, हमने बस डायरेक्टली विंडो को चेंज कर दिया, डॉक्यूमेंट चेंज कर दिया उसका। बट उसके पहले हमें विंडो को ओपन तो करना पड़ेगा ना। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे सिंपली विंडो जो भी आपका है win is equals to window dot open, ठीक है। अभी हमारा विंडो यहाँ पे हो जाएगा ओपन। अब मैं वापस अगर इसको क्या देखो, यहाँ पे न्यू विंडो आपको खुलती हुई नजर आ रही है हेलो वर्ल्ड के नाम की, दिख रही है आप सबको यहाँ पे। यहाँ पे जो मैंने न्यू विंडो बनाई थी, ये देखो यहाँ पे एक नया टैब जो हमारा वो खुल गया, ठीक है। तो इस तरीके से आप डिफरेंट विंडोज क्रिएट कर सकते हैं, उसके कंटेंट को भी चेंज कर सकते हैं जब चाहें वैसे, जैसे चाहे आप वैसे अपने विंडो के कंटेंट को चेंज कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैंने यहाँ पे कुछ भी पैरामीटर्स पास नहीं किए थे तो न्यू टैब में खुल रहा था। अब सपोज करो मैं पैरामीटर पास कर देता हूँ, दोनों एम्प्टी पैरामीटर मैं पास करूँगा, कोई, अ, यहाँ पे कोई मैंने लिंक वगैरह नहीं डाली। मैं सिंपली क्या करता हूँ, width is equals to 500 pixels and height is equals to 500 पिक्सल्स, ठीक है। मैंने अभी कोई पोजीशनिंग सेट नहीं करी, पोजीशन भी आप यहाँ पे सेट कर सकते हो, लेफ्ट कर सकते हैं, टॉप कर सकते हैं। आप देखो यहाँ पे हेलो वर्ल्ड, आप सबको दिख रहा होगा यहाँ पे हेलो वर्ल्ड। अब यहाँ पे जो मैंने कंटेंट चेंज किया वो जावास्क्रिप्ट की मदद से किया, बट आप इसी में आप एचटीएमएल के कोड को भी यूज कर सकते हैं। बहुत बार ऐसे क्वेश्चन आते हैं कि आपको एक वेब पेज डेवलप करना है with the help of your window, तो आप वहां पे क्या करेंगे, आप यहाँ पे सिंपली लिखेंगे win dot document dot write, ठीक है। और अगर आपको कभी भी एचटीएमएल का कोड यूज करना हो अपने विंडो के अंदर तो हमेशा ध्यान रखना डबल कोट में आपको एचटीएमएल के टैग एज यूजुअल लिखने, जैसे आप हमेशा लिखते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं लिखूंगा यहाँ पे एच वन और एच वन को क्लोज कर दूंगा। अब इसके बीच में मैं कुछ भी लिखूंगा, सपोज करो मैंने लिखा माई, या मैं लिखता हूं अपने चैनल का नाम ur engineering friend, ठीक है, मैंने ये लिखा। अब इसमें आप एचटीएमएल के किसी भी कोड को यूज कर सकते हैं। सपोज करो मैंने एक और कोड लिखा win dot document dot write. हमें बस ये ध्यान रखना है कि जब भी आप एचटीएमएल के कोड को यूज करेंगे तो हमेशा डबल कोट्स के अंदर होगा। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे लिखता हूँ, जब हमने फॉर्म पढ़ा था तो फॉर्म में हमने बहुत चीजें सीखी थी ना, बटन वगैरह, तो हम एक बटन बनाते हैं, बटन, बटन को क्लोज कर दिया, एचटीएमएल का टैग है, मैं यहाँ पे करता हूँ एक क्लिक मी बटन। अब मैं इसको अगर रन कराऊंगा तो देखो क्या रन होगा। मैंने इसको रिफ्रेश करा एक बार और रन कराया, देखो ये एचटीएमएल कोड हमने डाल दिया यहाँ पे। तो आप विंडो में कुछ भी चेंज कर सकते हो, आप चाहे तो विंडो में एक नया यूआरएल भी डाल सकते हैं। अगर मैं चाहूँ तो विंडो में एक न्यू यूआरएल भी डाल दूंगा। यहाँ पे जो दो पैरामीटर हमने पास किए हैं विंडो में, वो यूआरएल और नेम के लिए होता है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बोलूँ W W dot Google dot com, ऐसा मैं बोलूँ तो यहाँ पे देखो एक काम करते हैं हम लोग, इन सबको पहले मैं कट कर देता हूँ। I think dot YouTube dot com, यहाँ पे मैंने, मैं एक बार जस्ट चेक कर रहा हूँ कि कौन से यूआरएल, कौन से पैरामीटर में हम यूआरएल को पास कर सकते हैं, और अगर हम ना हमारा ये प्रोग्राम भी रन नहीं होगा तो हमें डॉक्यूमेंट डॉट राइट वगैरह को हटाना पड़ेगा, ठीक है। बट उससे पहले मैं चेक कर लेते हैं कि is it possible to open with HTML page. तो ठीक है, ये हमें पॉसिबल नहीं लग रहा, तो हम एक काम करते हैं, यूआरएल के लिए इन सबको हटा देते हैं हम लोग, ठीक है। अब वापस से रन कराते हैं, नहीं ये रिफ्रेश नहीं हुआ शायद, तो वापस से हमने सेव करा, वापस से रिफ्रेश किया, ठीक है। यहाँ पे देखो अभी हमारे पास कुछ भी नहीं हुआ, तो हम एक काम करेंगे, T P S just check करना होगा आपको यहाँ पे। कई बार ऐसा होता है कि अलग-अलग ब्राउज़र में बहुत प्रॉब्लम्स आती है, उस वजह से भी हमारी चीज़ें रन नहीं होती एज यूजुअल। बहुत सारे ब्राउज़र जैसे स्टेटस बार जो होता है उसमें जो हमारा ब्राउज़र होता है वो अलाउड नहीं करता। देखो यहाँ पे हमारा पेज जो खुल चुका है। पहले मैं क्या कर रहा था, मैंने सेकंड में डाल दिया था, बट सेकंड में आपको नहीं डालना, आपको as a first parameter URL use करना और सेकंड पैरामीटर आपको स्टाइलिंग वगैरह के लिए चेक करना। तो इस तरीके से आप अपने विंडो में किसी भी यूआरएल को भी डाल सकते हैं। अगर आप चाहते कोई वेबसाइट बनाना उसमें एक स्पेसिफिक यूआरएल लोड हो तो आप वो भी आसानी से यहाँ पे कर सकते हैं। किसी भी विंडो को में आप ये चीज़ें यहाँ पे डेफिनेटली कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हम विंडो को ओपन करते हैं, क्लोज करते हैं, उसके कंटेंट को चेंज करते हैं। ओके, अब कई बार एक दो टॉपिक ऐसे भी जहाँ पे आपको मल्टीपल विंडोज ओपन करना है एक साथ, तो हमने ये सीखा है कि अगर आपको एक साथ बहुत बार टास्क को परफॉर्म करना है तो आप क्या करते हैं वहाँ पे, आप वहाँ पे एक लूप चला देते हैं। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक फंक्शन बनाएंगे जहाँ पे हमें मल्टीपल विंडोज ओपन करना है, मल्टीपल विंडोज, ठीक है। कुछ भी नहीं करो, यहाँ पे एक लूप चला देते हैं हम लोग simply, for i equals to zero, i less than five, i plus plus, ठीक है। एक लूप के अंदर सिंपली आप अपने विंडो को ओपन कर लेंगे, तो win equals to window dot open, ठीक है। अब इस फंक्शन को हम यहाँ पे कॉल कर लेंगे, एक बटन बना लो, input type equals to button, value equals to multiple windows. मैं एक ही प्रोग्राम इसलिए आपको बता दूं ताकि आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो, ठीक है। आप एग्जाम में लिख सकते हैं मल्टीपल मल्टीपल विंडोज, ठीक है। हमने ये फंक्शन को जो है यहाँ पे कॉल कर लिया है, ठीक है। अब इसको रन करा के बाद चेक करते हैं क्या सीन है इसका। हमने रिफ्रेश करा, मल्टीपल विंडोज पे क्लिक किया, चलो ठीक है। यहाँ पे हमने एज अ पैरामीटर पास नहीं किया था, तो पैरामीटर पास करना बहुत इंपॉर्टेंट है, वरना वो न्यू टैब में खुल जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, पैरामीटर पास कर देते हैं, ठीक है। पैरामीटर पास करेंगे हम लोग, width height is equals to 500 pixel, ठीक है। हमने नॉर्मल पैरामीटर पास करे, वापस से रन कराते हैं, वापस से रन कराएंगे अगर हम, तो सबसे पहले हमें पॉपअप को इनेबल करना होगा। देखो एक रन हुआ, एक ही विंडो ओपन हुआ। अब आप सोचेंगे हमने तो पांच विंडो ओपन करना था, लूप चलाया था हमने, तो यहाँ पे देखो पॉपअप का साइन आ गया। मैं पॉपअप को देखो ये सारे पॉपअप ब्लॉक किए गए, अलाउ मैं करूंगा, देखो कितने सारे विंडोज फटाफट खुलेंगे। अब मैंने करा, देखो बहुत सारे विंडोज़ खुल गए, आपको दिख रहा होगा यहाँ पे मल्टीपल विंडोज़ यहाँ पे खुल चुके हैं। डॉस अटैक की तरह आपको लग रहा होगा, डॉस अटैक ऐसे ही होता है, ठीक है। तो इस तरीके से आप विंडोज़ में बहुत सारे डिफरेंट ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं। I know आप सबका मैक्सिमम बच्चों का कल एग्जाम होगा जावा स्क्रिप्ट का, ठीक है। कुछ बच्चे इसको बहुत लेट से भी देखेंगे, बट आई जस्ट वांट कि ये विंडो वाला प्रोग्राम मैं आपको बता दूं, बिकॉज ये प्रोग्राम आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। कई बार विंडो से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं जहाँ पे आपको क-, विंडो को बहुत सिंपल प्रोग्राम पूछे जाएंगे आपसे कि आपको विंडो को ओपन करना है, विंडो को क्लोज करना है, विंडो पे कोई कंटेंट को चेंज करना है, वो प्रोग्राम कुछ भी हो सकता है। तो सिंपली आपको वो ऑपरेशन परफॉर्म करने के लिए आए, इस वजह से मैंने ये प्रोग्राम आपको बता दिया है, ठीक है। मैं पूरी ट्राई करूंगा कि मैं आगे आपको और भी MSBT के क्वालिटेटिव कंटेंट दे पाऊँ, ओके। एडवांस जावा के लिए भी हम लोग कुछ सेमिनार्स प्लान कर रहे हैं, उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, बिकॉज अगर आप चैनल सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो आपको आने वाली जितनी भी न्यूज़ है ना MSBTE diploma से रिलेटेड, जैसे हमारे सेमिनार होते हैं, नोट्स, असाइनमेंट, क्वेश्चन बैंक, इन सब के बारे में आपको पता नहीं चल पाएगा। तो उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो। और अगर आपने अभी तक हमारे वीडियोस नहीं देखे Client Side Scripting के, तो मैंने अभी तक 20 वीडियो से ज़्यादा अपलोड कर दी है, हमारी 21वीं वीडियो है, ट्वेंटी फर्स्ट वीडियो है। तो इससे आप एग्जाम में अच्छे नंबर तो ले ही आएंगे, बिकॉज 4 चैप्टर ऑलरेडी कंप्लीट हो चुकी है एंड 4 चैप्टर से आप ईजिली 50 टू 55 मार्क्स स्कोर कर सकते हैं, क्योंकि आपके पास हमेशा ऑप्शंस में इस क्वेश्चन को स्किप करने का चांस होता है। आई होप आपको ये वीडियोस अच्छी लगी होंगी, आपको बहुत ज़्यादा हेल्प भी मिलेगा एग्जाम में। अगर आपको ये वीडियोस अच्छी लगी तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ वीडियो को ज़रूर शेयर करो, कमेंट करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, ताकि हमें और ज़्यादा मोटिवेशन मिले, हम और अच्छे से वीडियोस आपके लिए बनाएं। Thank you so much for watching this video. Have a good day.